Okay so hello and welcome guys, welcome back to Omnibulls. This is Hardeep Malik and आज हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ नए Breakout stocks के बारे में। तो उससे पहले एक बार हम देख लेते हैं कि nifty का अगर आप जैसे वीकली चार्ट देखोगे तो यहाँ पे kind of small inside candle type की चीज़ बनी हुई है। एग्जैक्टली इनसाइड कैंडल नहीं है, बट अभी भी थोड़ा सा मतलब आप उसको मतलब इग्नोर कर सकते हो। तो लेकिन अभी भी जो मोमेंटम है थोड़ा बुलिश साइड पे ही दिख रहा है। अभी सेबी की कोई न्यूज़ आई है शॉर्ट selling वाली, तो उस पर देखते हैं मंडे को मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करता है। हो सकता है कि अगर गैप डाउन खुले तो हमें यहाँ पे एक इमीडिएट selling देखने को मिलेगी जो हमें अराउंड ट्वेंटी वन थाउजेंड तक लेके आ सकता है। तो गैप डाउन किसी भी कीमत पे आई थिंक खुलना नहीं चाहिए। अगर गैप डाउन के बाद फर्स्ट फाइव मिनट की कैंडल रेड बनती है और उसी का अगर लो ब्रेक होता है तो हम थोड़ा कॉल के साइड हम selling का उधर पोजीशन बना सकते हैं, राइट। तो एक बार हम stocks देख लेते हैं, अगर बुलिश मोमेंटम बाई चांस रहता है तो हमें कौन से stocks पे नज़र रखनी चाहिए। वैसे तो इनका उससे कोई लेना देना नहीं है nifty से, तो अगर इसमें चार्ट अगर हमें अच्छा लग रहा है तो हम देख सकते हैं। तो first one is D C M limited. तो एक बार मैं इसको डेली चार्ट कर लेता हूँ, डी सी एम। एक बार मैं एन एस ई पे खोल लेता हूँ क्योंकि उसमें थोड़ी वॉल्यूम अच्छी दिखती है। तो डी सी एम लिमिटेड का अगर आप यहाँ पे चार्ट देखोगे तो काफ़ी अच्छा मुझे यहाँ पे लग रहा है कि यहाँ पे एक ट्रायंगल पैटर्न है और एक कंसोलिडेशन भी यहाँ पे काफ़ी टाइम से हो रखा है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे एक ट्रेंड लाइन इधर से आप ड्रॉ कर सकते हो, ऊपर की तरफ भी एक ऐसे अगर रेक्टेंगुलर पैटर्न ड्रॉ करोगे तो आई थिंक यहाँ पे नाइन्टी तक के टारगेट्स तो इमीडिएट बेसिस पे आई थिंक मिल सकते हैं। एंड यहाँ पे एक खास इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है कि पूरे वीक में यहाँ पे रेड क्लोजिंग के बाद एक नई ग्रीन कैंडल यहाँ पे बनी है। तो आई थिंक कि एट्टी या एटी पॉइंट फाइव के ऊपर अगर ये निकलता है मंडे के दिन पे फ्लैट ओपनिंग के बाद तो हम इसको बाय कर सकते हैं। वीकली चार्ट पे ही मेरे को ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे जूम आउट करके तो पहले इसने काफ़ी अच्छी यहाँ पे Breakout के बाद एक रैली दिखाई थी, उसके बाद पूरा Breakout करके वापस यहीं रिटेस्ट करके फिर वापस से ही ऊपर आ गया था। उसके बाद अभी एक थोड़ा कंसोलिडेशन रेंज में है, लेकिन अभी तीन चार वीक से अगर आप देखोगे तो नेगेटिव कैंडल्स थी, लेकिन अब यहाँ पे एक बुलिश हैमर टाइप की चीज़ इसने वीकली पे बनाई है। तो थोड़े जो सेफ प्लेयर्स हैं वो थोड़ा वेट कर सकते हैं, एटी वन पॉइंट थ्री फाइव का लेवल जब निकलेगा तब उसको बाय कर सकते हैं। नहीं तो अगर आपको थोड़ा अगर अर्ली एंट्री चाहिए तो एटी पॉइंट फाइव का लेवल ब्रेक होती है आप ले सकते हो with a stop loss of seventy six. तो सेवेंटी सिक्स के एस एल के साथ यहाँ पे बस तीन चार रुपये का ही यहाँ पे स्टॉप लॉस आपको मिल रहा है, लेकिन टारगेट हम यहाँ पे नाइन्टीज़ का कुछ लेके चल सकते हैं। तो यहाँ पे इस बार आप देखोगे मैं फंडामेंटल्स वगैरह कुछ बात नहीं कर रहा, एक बार इस बार सिर्फ हम टेक्निकल्स का एक बार देखते हैं क्योंकि कुछ charts जो हैं टेक्निकली भी आपको काफ़ी अच्छे लगते हैं, राइट। तो फिर हमने यहाँ पे एक टेक्निकली यहाँ पे आप देखोगे कि एक असेंडिंग ट्रायंगल का पैटर्न फॉर्म हो सकता है आने वाले टाइम में, राइट। तो एक बार मैं अगर यहाँ पे भी इसको एक्सटेंड कर लूँ अगर वीकली चार्ट के हिसाब से, तो हो सकता है यहाँ पे इस रेंज के अंदर ही बन के फिर ये एक बार Breakout करे। थोड़ा लंबे समय के लिए आपको होल्ड करना रहेगा। अगर ये थ्री टू फोर मंथ्स के हिसाब से आप देख रहे हो तो टारगेट फिर हम हंड्रेड के ऊपर रखना चाहिए। लेकिन अगर आप थोड़ा इमीडिएट बेसिस पे देख रहे हो, हो सकता है कि नेक्स्ट वीकली कैंडल ही इस तरीके की कुछ बन जाए, तो उस केस में जो है टारगेट जल्दी भी अचीव हो सकता है, थोड़ा लेट भी हो सकता है, राइट। वो हमारे हाथ में नहीं है, हम बस एक इन्वेस्ट कर सकते हैं, हम स्टॉप लॉस लगा सकते हैं और टारगेट डिफाइन कर सकते हैं, राइट। तो वही अब हम कर रहे हैं। असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न इसके अंदर मोस्ट प्रोबेबली फॉर्म हो सकता है। अगर नीचे ब्रेकडाउन करेगा तो हम 76 पे निकल के हो सकता है यहाँ पे नीचे ये ब्रेकडाउन कर दे, तो वो हमें नहीं पता है, बट चार्ट मेरे को देखने वाइज काफ़ी अच्छा लग रहा है, राइट। सिमिलरली एक और चार्ट हमने यहाँ पे देखा है डिश टीवी, अगर आप देखोगे तो ये वाला चार्ट मैंने एक्चुअली Telegram ग्रुप पे भी शेयर किया है फ्राइडे को, बट यहाँ पे मैं एक बार यहाँ पे वीडियो में भी आपको दिखाता हूँ। तो आप देखोगे कितना, मतलब इससे बढ़िया चार्ट तो शायद ही कोई आपने देखा होगा कि इस तरीके से। वैसे डिश टीवी जो है कंपनी काफ़ी मतलब थोड़ा कर्जे वर्जे में आ गई थी, बट आई थिंक कि कुछ टर्न अराउंड स्टोरी वाली चीज़ हो सकती है, क्योंकि देखोगे आप चार्ट जो है धीरे धीरे स्ट्रेंथ यहाँ पे शो कर रहा है, राइट। वीकली कैंडल भी इसने काफ़ी अच्छी इधर यहाँ पे बुलिश बना रखी है, तो हमने भी मतलब मैंने पर्सनली ट्वेंटी पे लिया हुआ है ये ट्वेंटी पॉइंट फाइव ज़ीरो पे, तो उसके बाद से अभी चल रहा है ऊपर। हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा इस वीकली कैंडल का ही थोड़ा सा बड़ा यहाँ पे आपको ज़रूर लगेगा, एक सेकेंड, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा ये बड़ा चार्ट ज़रूर लगेगा, मतलब बड़ा स्टॉप लॉस लगेगा। ट्वेंटी वन मान लीजिए ट्वेंटी वन पे अगर आप बाय करते हैं तो उसके बाद एटीन का इसका स्टॉप लॉस रहेगा, राइट। तो थोड़ा सा आपको क्वांटिटी के साथ प्ले अराउंड करना पड़ेगा कि अगर तीन रुपये का लॉस होता है बाई चांस तो आप उसको किस तरीके से इसमें हैंडल करोगे। तो ये आपको ओवरऑल मैं अगर चार्ट दिखा दूँ तो पहले ये मैं आपको बता रहा था कि शायद ये टर्न अराउंड स्टोरी हो सकता है, तो पहले काफ़ी नीचे अभी ये बेस बना लिया है इसने तीन चार साल से, तो हो सकता है अब इस लेवल से यहाँ पे Breakout कर दे। तो ये एक असेंडिंग ट्रायंगल का पैटर्न बन रहा है, क्योंकि सिमिलर केस जो है सुजलॉन में भी हुआ था, अगर आप देखोगे वो इसी तरीके का चार्ट था। ये देखो आप सिमिलरली असेंडिंग ट्रायंगल का यहीं पे चार्ट है, और यहाँ पे जैसे ये ऊपर वाली जो लेवल थी उसके बाद ये Breakout करके सीधा फोर्टी तक हमें जाता हुआ दिखा था सेवन एट से। तो ये भी सेम उसी जैसा चार्ट है डिश टीवी जैसा, पहले ये ऊपर की तरफ था, फिर नीचे जाके बेस का consolidation and now it is moving upwards, और वॉल्यूम भी यहाँ पे बढ़ती हुई हमें दिखाई दे रही है। दैट मीन्स कि डिश टीवी में मतलब पोटेंशियल हो सकता है टर्न अराउंड का, हो सकता है ट्वेंटी से थर्टी भी पहुँच जाए, बट देखते हैं किस तरीके से रहता है। लेकिन एटीन का आप स्टॉप लॉस जरूर लगा के उसके अंदर रख सकते हैं। तो लास्ट स्टॉक हम आ जाते हैं लेंस, लेंस लिमिटेड। तो अगर आप देखोगे पेन वगैरह मैन्युफैक्चर करता था, अगर आपने भी लेंस का पेन यूज़ किया होगा तो, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कि इधर पहले इस लेवल से इसने Breakout किया था, वापस यहाँ पे रीटेस्ट के बाद ये फिर से एक और रीटेस्ट के लिए आया हुआ है। लेकिन यहाँ पे खास बात क्या है कि ये इसके नीचे नहीं जा रहा है। अभी यहाँ पे हैमर बना के भी एक और हैमर बनाई है इसने, एंड वीकली बेसिस पे तीन चार नेगेटिव कैंडल्स भी बन चुकी है। तो हो सकता है कि नेक्स्ट वीक एक अच्छा हमें यहाँ पे मोमेंटम ऊपर की तरफ देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहीं पे ये सपोर्ट लेवल भी यहाँ पे पास में ही है।
तो यहाँ पे अगर आप ये देखोगे तो ये सपोर्ट लेवल इधर ही पास में है एंड स्टॉप लॉस जो है बहुत छोटा दिख रहा है हमें यहाँ पे। तो हम बाइंग का जो लेवल रखेंगे, अगर थोड़ा सेफ प्ले कर रहे हो तो 700 के ऊपर आप इसको बाय कर सकते हो, नहीं तो सिक्स नाइन्टी के ऊपर बाय करके with a stop loss of six fifty आप यहाँ पे रख सकते हो। थोड़ा कंजर्वेटिवली अप्रोच करना है तो सिक्स थर्टी, सिक्स थर्टी फाइव का stop loss I think would be better. तो थोड़ा स्टॉप लॉस इसमें पचास रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस रहेगा, लेकिन हमें फिर पाने के लिए भी उतना ही है, वन इस टू थ्री भी मिनिमम हमें एट फिफ्टी के आसपास तक दे सकता है। तो ये थोड़ा वीकली बेसिस के सारे stocks हैं। हो सकता है कई बार क्या होता है कि एक ही वीक में हमें टारगेट अचीव हो जाता है, जैसे पहले अगस्त या सितंबर में हो रहा था, बट वो थोड़ा बुलिश मार्केट थी। तो अब असली टेस्ट एक बियर मार्केट में होना चाहिए कि अब थोड़ा मार्केट जब नीचे गिरेगी तब हमारे stocks किस तरीके से रिएक्ट करेंगे। तो हमें we should be always be practical कि एक बुलिश मार्केट के चक्कर में हमें ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए पोजीशंस को लेके, राइट। तो तीन stocks हमने डिस्कस किए हैं, D C M limited, Dish T V and Link India और लिंक्स लिमिटेड, ठीक है। तो डी डी एल नाम से हमारे ये तीन स्टॉक है, तो इनको आप ट्रैक कर सकते हो। इनको जब भी ये लेवल Breakout करे जो हमने लेवल्स बताए थे उस पर आप इसको बाय कर सकते हो, राइट। तो I think that's all for today guys, and अगर वीडियो अच्छा लगा तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।